दोस्तों अगर आप एक ब्रॉडबैंड लेने की सोच रहे हैं और सोच रहे हैं कि यार मैं BSNL का ब्रॉडबैंड ले लूँ क्योंकि हो सकता है आपके यहाँ और कोई भी अवेलेबल नहीं हो, तो इस वीडियो को पहले पूरा देख लीजिए। इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा BSNL की सर्विसेज को। आपको बताएं, मैंने चार पाँच महीने पहले BSNL का कनेक्शन लगवाया था ब्रॉडबैंड वाला, उसका वीडियो भी बनाया था मैंने और उसमें बताया भी था कि कितना इंस्टॉलेशन चार्ज लगता है, सब कुछ प्लान वगैरह सब कुछ डिटेल में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, वो वीडियो यहाँ कार्ड में आ रहा होगा, जाके आप देख सकते हैं। इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे जो BSNL पिछले मैं चार दिन चार महीने से यूज़ कर रहा हूँ उसके बारे में, क्या मुझे प्रॉब्लम आई, जो भी मुझे अच्छा लगा, जो मुझे बुरा लगा, उसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। क्योंकि मैं इस सर्विसेज को पिछले चार महीने से यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे अच्छे से पता चला इसके Pros और कॉन्स क्या क्या हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से क्लियरली आपके जो सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे, फिर आप डिसाइड कर पाएंगे कि यार आपको BSNL का ब्रॉडबैंड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं BSNL का ब्रॉडबैंड आपको कब लेना चाहिए। मैं एक्सप्लेन करता हूँ कब लेना चाहिए उसको। अगर आपके आप सिटी में रहते हैं और आपके यहाँ ऑलरेडी एयरटेल है, जियो है और भी बहुत सारे अदर जो सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, आईएसपी जो लोकल आईएसपी होते हैं वो है, तो आप BSNL को देखिए भी मत। फिर आप एयरटेल में देखिए या फिर जियो देखिए, क्योंकि इन दोनों की सर्विसेज काफ़ी अच्छी होती है और ये BSNL से बहुत ही अच्छी सर्विस देते हैं, कभी भी बंद नहीं होते। जब मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है एयरटेल के साथ, वो कभी भी बंद नहीं होते, जियो भी और एयरटेल भी। अगर आपके यहाँ ऑलरेडी ये हैं तो BSNL को बिल्कुल भी टच भी मत करिए, फिर तो आप इन्हीं सर्विसेज को लीजिए। और एयरटेल को कैसे लेना है, क्या करना है, वो सब कुछ मैंने एक ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है। जियो को भी कैसे लेना है, फाइबर बुक कैसे करना है, वो भी मैंने एक वीडियो डेडिकेटेड बना के रखा है। सारे वीडियोस के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। अब बात करते हैं BSNL की। BSNL आपको कब लेना चाहिए? अगर आप एक विलेजेस में, खासकर ये विलेज का ही रिव्यू कर रहा हूँ मैं, अगर आप विलेज में हैं और आपके यहाँ पर कोई भी सर्विस प्रोवाइडर अवेलेबल नहीं है, फॉर एग्जांपल आपके यहाँ पे सिर्फ रेल वायर और BSNL है या फिर रेल वायर भी नहीं है, सिर्फ BSNL है, तो आपको ये BSNL का लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये डिपेंड करेगा उसकी सर्विसेज के ऊपर। अगर ऑफिशियल BSNL वाले कर रहे हैं तो फिर मत लीजिए, क्योंकि उनकी सर्विस अच्छी नहीं होगी, ये मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा है। अगर कोई थर्ड पार्टी वेंडर BSNL का जो है फ्रेंचाइजी लेके काम कर रहा है तो फिर आप ले लीजिए, क्योंकि वो थर्ड पार्टी वेंडर को भी पैसे कमाने होते हैं और वो अपनी सर्विसेज अच्छी करने के लिए वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। मेरे केस में सेम यही हुआ है, BSNL ने फ्रेंचाइजी दे रखी है किसी थर्ड पार्टी वेंडर को, जो लोकल टीवी ऑपरेटर होते हैं उनको यहाँ पर फ्रेंचाइजी दे रखी है, वो अच्छे से सर्विस मैनेज कर लेते हैं। बट अगेन मैं आगे बताऊंगा क्या क्या प्रॉब्लम आती है। अगर आपके यहाँ कोई आ, कोई भी सर्विस प्रोवाइडर अवेलेबल नहीं है तो फिर आप BSNL को देख सकते हैं, अदरवाइज बिल्कुल भी BSNL को मत देखिए। रेल वायर की जो अगर मैं बात कर रहा हूँ तो रेल वायर का ऑलरेडी मैं रिव्यू वीडियो बना चुका हूँ, इंस्टॉलेशन कैसे क्या करना है और कैसे बुक करना है वो सब कुछ मैं बता चुका हूँ, वो वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये आपको क्लियर हो गया कि आपको BSNL कब लेना चाहिए। अब बात करते हैं इसके इंस्टॉलेशन चार्जेस की। जो सबसे पहले अच्छी बात जो मुझे नहीं लगी वो ये है कि इसके इंस्टॉलेशन चार्जेस, आपने वेबसाइट पे देखा बुक करने से पहले कि यार इंस्टॉलेशन चार्जेस इतने तारीख तक फ्री है, बट जब आप उसको अप्लाई करेंगे और जब आपके पास कॉल आएगा तो वो आपको बोल देंगे कि इंस्टॉलेशन चार्ज आपको पाँच हज़ार देना पड़ेंगे।
वेबसाइट में कुछ भी लिखा हो उससे कोई मतलब नहीं है उन वेंडर को। अगर थर्ड पार्टी वेंडर है तो उनको कोई मतलब नहीं है, उनको तो इंस्टॉलेशन चार्ज लेना है और वो लेके ही रहेंगे। अब ये इंस्टॉलेशन चार्ज जो है वो डिपेंड करता है आपके लोकेशन के ऊपर, आपकी लोकेशन कहाँ है, कितना दूर है, जो पॉइंट होता है उनका, उन, उस पॉइंट से कितना दूर है, कितना वायर लगेगा, वो सब थर्ड पार्टी वेंडर देखते हैं, अलग से कुछ भी नहीं लेते हैं, वो सब इंस्टॉलेशन चार्ज में इंक्लूड होता है, बट वो सब देखते हैं और उसी के बाद आपको इंस्टॉलेशन चार्ज बताते हैं। अब ये सिटी वाइज भी डिपेंड करता है, जैसे कि मेरे केस में एमपी में पाँच हज़ार रुपये इंस्टॉलेशन चार्ज होते ही हैं अगर विलेजेस में फाइबर इंटरनेट किसी को लेना है तो, इंस्टॉल करवाना है तो। अगर हम बात करें कहीं और की, जैसे पंजाब में, या फिर मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट आए थे उस वीडियो में, तो वो लोग बोल रहे थे मुझे 2500 में मिल गया, कोई बोल रहा था मुझे 3000 में मिल गया। तो ये डिपेंड करता है लोकेशन के ऊपर भी। वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके देख सकते हैं कि कौन-कौन सी सिटीज़ में कितने इंस्टॉलेशन चार्ज लोगों से लिए हैं BSNL ने। तो इंस्टॉलेशन चार्ज का यहाँ पर एक और थोड़ा सा गड़बड़ मामला लगता है कि ये लोकेशन पे डिपेंड करता है और कितने भी ज़्यादा हो सकते हैं, मतलब ये स्टार्ट होते हैं 2000 से और 10,000 तक भी जा सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर प्लान, जो भी आप प्लान लेना चाहते हैं स्पीड के अकॉर्डिंग उसकी, तो प्लान लगभग सेम रहते हैं, जो वेबसाइट पे आपको बताते हैं वही प्लान आपको मिलते हैं, कोई दूसरा प्लान नहीं मिलता। ऐसा नहीं है कि वो वेंडर खुद अपना प्लान निकाल देगा, ऐसा नहीं होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे बिल पेमेंट की। ये मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगा क्योंकि मुझे बिल पेमेंट करना होता है ऑनलाइन, मैं ऐसे मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता, जैसे ऑनलाइन हमको काफ़ी अलग-अलग ऑफर मिल भी जाते हैं, बट यहाँ पर क्या होता है, जैसे जो थर्ड पार्टी वेंडर होते हैं वो बोलते हैं कि आप हमें ट्रांसफ़र कर दो। मेरे केस में यही हुआ, अ, मुझे थर्ड पार्टी वेंडर ने बोला कि यार आप मुझे ट्रांसफ़र कर दो, मैं पे कर दूंगा। उसने कुछ बहाना बनाया कि आप अब ऑनलाइन करोगे तो BSNL पोर्टल पे अपडेट नहीं होगा, कनेक्शन कट जाएगा ये वो, बट मुझे क्लियरली पता चल गया था कि वो अपना कमीशन रखने के लिए खुद ही डायरेक्टली डायरेक्ट कनेक्शन रख ले। वो अगर हम ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं BSNL को डायरेक्ट, तो उनका कमीशन वहाँ से कट के और फिर मिलता है उनको, वो भी I think कुछ टाइम लगता होगा उसमें, 20-25 दिन बाद मिलता है। और अगर हम डायरेक्टली वेंडर को पे कर देते हैं तो वो अपना कमीशन, खुद का कमीशन पहले ही काट लेते हैं और फिर BSNL को पेमेंट पहुँचाते हैं। तो ये यहाँ पर डिफरेंस होता है पेमेंट का, अगर थर्ड पार्टी वेंडर है तो। ये केस, ये कंडीशन तब अप्लाई होगी आपके ऊपर जब कोई थर्ड पार्टी वेंडर से आपको कनेक्शन मिला है तो। ये मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, बट ठीक है, उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, 50-60 रुपये बचा के मैं क्या कर लूँगा, कनेक्शन तो मिल गया एटलीस्ट विलेज में। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की इस वीडियो की, स्पीड। देखिए स्पीड आपको मिलेगी, नो डाउट आपको अच्छी स्पीड मिलेगी, बट जब स्पीड नहीं मिलेगी तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। ये मेरे एक्सपीरियंस के साथ कह रहा हूँ मैं, ये मतलब जब ये लगा था कनेक्शन तब मुझे अच्छी स्पीड मिली, कुछ एक, अ, पाँच छः दिन हुए और स्पीड गई। मैंने कॉल किया भैया स्पीड का क्या हुआ, बोले कि वायर कट गया है। उनके वायर मतलब मान के चलो आप हर 5 दिन में, हर वीक में वायर कटते रहते हैं, मतलब ये वायर इतने कटते हैं इनके, आपको मतलब वायर कट जाता है तो नेट बंद होना चाहिए, बट नेट बंद नहीं होगा। कभी भी मत भूलिए कि आप नेट बंद हो जाएगा, नेट बंद नहीं होगा, स्पीड कम हो जाएगी। अब ये स्पीड कम हो जाएगी, इसके बहुत सारे रीज़न है, मैंने काफ़ी रिसर्च किया है।
तब मुझे पता चला इसका रीज़न क्या है एक्चुअल में। इसका रीज़न है आउटडेटेड हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो भी ये यूज़ करते हैं। तो हार्डवेयर मेनली हो सकता है इसका रीज़न। ये जब इनके सिस्टम पे लोड आता है, काफ़ी सारे ये कनेक्शन तो दे ही रहे हैं ऑलरेडी, बट जब इनके हार्डवेयर पे लोड आता है तो ये ठीक से उसको मैनेज नहीं कर पाते हैं और इनके पास फाइबर केबल भी इतनी इतनी क्वांटिटी में नहीं है कि ये स्पीड पहुंचा पाए सभी को। जब इनके पास लोड आता है या फिर एक केबल कोई ख़राब हो जाती है इनकी, जैसे कि इनके पास क्या है सर्कल बना होता है, पूरा रिंग बनी होती है, अगर कोई एक केबल ख़राब हो गई कहीं पे जहाँ से सर्वर आ रहा है वहाँ की, तो ये दूसरी केबल पे शिफ्ट कर देते हैं, तो सभी जगह की दूसरी से केबल पे शिफ्ट हो जाती है, तो पूरा जो लोड है वो पूरा एक ही केबल पे आ जाता है, फाइबर केबल पे, इसलिए आपको स्पीड स्लो डाउन देखने को मिलती है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या किया हुआ है, हार्डवेयर और जो इनका लाइन जो बिछा रखी है वो काफ़ी कम है, इस वजह से भी इनको प्रॉब्लम आती है। तो ये हमें यही बहाना देते हैं कि यार आगे से प्रॉब्लम है, सर्वर डाउन है, और ये आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी। महीने में एक बार या हफ्ते में एक बार तो मिल ही जाएगी, मुझे तो हफ्ते में एक बार मिलती ही है। और जब ये इनकी प्रॉब्लम होती है तब स्पीड आप देखिए इस तरह की स्पीड देखने को मिलती है, मतलब बहुत ही कम स्पीड देखने को मिलती है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये स्पीड हमें देखने को मिलती है, मतलब आप कुछ भी काम नहीं कर सकते उस स्पीड में। तो स्पीड का तो ये इशू आएगा हंड्रेड परसेंट, ये बीच में बंद होगा, वीक में एक बार बंद होगा। मैं वेंडर को कॉल करता हूँ, वो वेंडर मुझे बोलता है मैं देखता हूँ, फिर वो मुझे बताता है कि आगे से प्रॉब्लम है, वायर कट गया है, ये इनकी प्रॉब्लम आती रहती है। और इनका मेन कारण यही है कि आउटडेटेड हार्डवेयर, BSNL ने अभी भी अपना हार्डवेयर जो है वो अपग्रेड नहीं किया है। तो यहाँ पर ये मेन प्रॉब्लम है इसकी कि उसका आउटडेटेड हार्डवेयर भी है और केबल की कमी भी है, कनेक्शन तो दे रहे हैं बट आगे फाइबर इतनी नहीं है कि वो जो ट्रैफिक आ रहा है उसको अच्छे से मैनेज कर पाए। ये मेन प्रॉब्लम मुझे लगी BSNL की। बाकी जब स्पीड आती है तब आपको अच्छे से अच्छी स्पीड मिलेगी, बल्कि ज़्यादा ही स्पीड मिलेगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी इन स्क्रीनशॉट्स में मुझे ज़्यादा ही स्पीड मिली है, मतलब कम नहीं मिली, ज़्यादा ही मिली है। साठ एम बी पी एस का प्लान है मेरा, साठ एम बी पी एस से हमेशा ज़्यादा ही मिली है, पैंसठ सत्तर पैंसठ सत्तर मिलती ही रहती है, अपलोड अपलोड डाउनलोड दोनों। अब फाइबर है तो अपलोड दोनों डाउनलोड दोनों बराबर ही होगी। बस यही था इसका रिव्यू। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको ये BSNL का ब्रॉडबैंड कब लेना चाहिए। अगर आपके यहाँ कोई भी अवेलेबल नहीं है, कोई आपके पास कुछ बचा ही नहीं है, लास्ट ऑप्शन है, तो BSNL का फाइबर लीजिए, अदरवाइज मत लीजिए यार, क्योंकि मेरे साथ प्रॉब्लम होती है हर वीक में इंटरनेट बंद होता है, बंद नहीं होता है, मतलब मैं यहाँ पे एक और बार बोलूँगा आपको, बंद नहीं होता है, वो कम हो जाता है, दो एम बी पी एस, एक एम बी पी एस, कई कई बार जीरो पॉइंट में भी एम बी पी एस की स्पीड मिलती है, मतलब के बी पी एस में भी स्पीड आपको देखने को मिलती है। तो ये यहाँ पर मेन प्रॉब्लम मुझे इसकी लगी। और पिंग भी कई बार ज़्यादा आ जाते हैं, पिंग में इतनी ज़्यादा इशू नहीं आती है, बट हाँ ये यहाँ पर मेन बात है, अगर आप स्पीड, अगर आपका काम ही ऐसा है कि यार आपको स्पीड कम हो जाए तो काम नहीं चलेगा, तो फिर BSNL का मत लीजिए। और भूल के भी कोई भी जो डेटा कार्ड आते हैं, जो डोंगल वगैरह आते हैं, उनको मत लीजिए, वो यूजलेस हैं, वो कोई काम नहीं करेंगे। उससे अच्छा आपका मोबाइल है वो काम कर लेगा।
तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। इससे रिलेटेड सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो वीडियो को बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। अगर आपको ऑनलाइन ऑफर्स के बारे में पता करना है, एकदम बढ़िया बढ़िया ऑफर्स जो आते हैं, एकदम कम प्राइस में आपको कोई भी गैजेट्स मिल जाएंगे टेक से रिलेटेड और दूसरे भी कुछ प्रोडक्ट्स, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, लिंक उसका भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। That's all for this time. Thanks for watching.